तो हेलो एंड welcome दोस्तों, आप देख रहे हैं Android junction YouTube channel और मेरा नाम है रूपेश। दोस्तों आइए चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। क्या दोस्तों आपका indian bank में खाता है? पहले इलाहाबाद बैंक हुआ करता था, वह अभी अब indian bank में मिल चुका है। तो आपको indian bank ही यूज करना एप्लीकेशन उसी का। तो क्या आप घर बैठे अपना पासबुक देखना चाहते हैं, बैंक ना जाना पड़े, आप पेपर एक तरह से कहें लिस्ट ऑनलाइन पासबुक देख सकते हैं घर बैठे। हर एक बैंकों ने अपना अपना लॉन्च कर दिया, लेकिन इस वीडियो में हम indian bank के ही बारे में बात करने वाले हैं। यदि किसी अदर बैंक की भी जानकारी आपको चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, मैं उस पर वीडियो ला दूंगा। लेकिन इस वीडियो में हम indian bank के बारे में सीखेंगे कि indian bank का घर बैठे हम बैंक पासबुक कैसे चेक कर पाएँ, कैसे देख पाएँ। तो कृपया करके इस वीडियो को पूरा वॉच करिएगा ताकि आपका पूरा कन्फ्यूजन क्लियर हो जाए और आप भी अपना पासबुक घर बैठे देख पाएँ एक एप्लीकेशन की मदद से, जो ऑफिशियल एप्लीकेशन है indian bank की बनाई गई। तो फिर चलिए फटाफट इस वीडियो को कर लेते हैं शुरू। इस वीडियो का टारगेट रखें हैं 500 लाइक, तो कृपया करके कंप्लीट कर दीजिएगा। आप लोग भी हमसे बहुत प्यार करते हैं, हम भी आप लोगों से बहुत प्यार करते हैं, तो कृपया करके इतना तो आपका भी फर्ज बनता है। तो चलिए फिर इस वीडियो को कर लेते हैं कंटिन्यू। और हाँ, वीडियो यदि पसंद आएगी तो लाइक भी करेगा, चैनल को सब्सक्राइब भी करेगा। तो चलिए फटाफट इस वीडियो को कर देते हैं शुरू। तो दोस्तों यहाँ पे आपको बता दें कि इलाहाबाद बैंक का indian bank हो गया है, तो यहाँ पे दोनों के एप्लीकेशन एक ही है। तो कैसे हम पासबुक चेक करेंगे लाइव आपको दिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, चलना अपने गूगल प्ले स्टोर में और यहाँ से एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है जिसका नाम है INDOSIS करके। स्पेलिंग एक बार चेक करिएगा, INDOASIS, यही स्पेलिंग है। ये लिख के आप सर्च करेंगे ना तो एप्लीकेशन दिख जाएगी जो इलाहाबाद बैंक के द्वारा ही और indian bank के द्वारा मिलकर बनाई गई है। देख सकते हैं। इस एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड करना होगा। डाउनलोड करने के बाद इसे ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद सबसे पहले यहाँ पे अपना कोई डिटेल्स देकर यहाँ पे लॉगिन होना होता है, ठीक है ना। तो क्या क्या डिटेल्स देना होता है, कैसे कैसे क्या करना होता है, मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे सारा परमिशन अलाउ कर दिया, जो परमिशन वगैरह मांगे। भाषा ले लेना, भाषा कौन सा आप रखना चाहते हैं एप्लीकेशन में। मैं इंग्लिश रखना चाहता हूँ, इंग्लिश लेके प्रोसेस पे क्लिक करता हूँ, ठीक है, और ओके करता हूँ, ठीक है ना। सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे अपना CIF number को दर्ज करना होता है। आपका यदि CIF number नहीं पता है, are you have an account with Indian bank, तो हाँ indian bank में है। और नो your CIF पे यदि आप क्लिक करेंगे ना, यहाँ पे नो your CIF, कैसे CIF पता करते हैं, तो आपको क्या करना होगा, यदि CIF नहीं पता है तो आप अपना account number, registered mobile number और यह लिख के भर देंगे ना, तो आपका CIF जो है आपके मोबाइल नंबर पे SMS के थ्रू भेज दिया जाएगा, ठीक है। और यदि आपको CIF अपना पता है तो आसानी से यहाँ पे फिल कर सकते हैं। मुझे पता है तो मैं यहाँ से फिल करके फिर आगे की तरफ बढ़ता हूँ, ठीक है। मैंने दोस्तों यहाँ पे अपना भर दिया CIF, ठीक है। अब हमें क्या करना है, सेंड SMS पर क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों वेरीफाइंग हो गया और यहाँ पे मैं कैंसिल पे क्लिक करता हूँ, ठीक है। देखिए यहाँ पे SMS verification चल रहा है, ठीक है।
यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं आप ATM card, debit card का कोई डिटेल्स भर के और आगे का प्रोसेस कंप्लीट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको ATM card का नंबर और यहाँ पे एक्सपायरी मंथ और ईयर्स और यहाँ पे अपने ATM का पिन डाल के आगे आप यहाँ से बढ़ सकते हैं एक्टिवेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके। आपको बता दें दोस्तों, मैं यहाँ पे दोस्तों हमारे ATM card के अपने डिटेल्स यहाँ पे फिल करता हूँ, फिर आगे की तरफ बढ़ता हूँ, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों मैंने फिल कर दिया, एक्टिवेट पर क्लिक करेंगे, वेरीफाइंग हुआ डेबिट कार्ड और हमें यहाँ पे एम पिन बनाना होगा 4 अंक का, ठीक है। मैं अपना एम पिन यहाँ से बना लेता हूँ और उसके बाद फिर यहाँ से राइट करता हूँ। आपको भी 4 अंक का दोनों में सेम सेम भरना होगा, प्रोसेस पे क्लिक करना है, ठीक है। दोबारा से आपको टिफिन बनाना होता है, ठीक है। मैं अपना टिफिन यहाँ से बना लेता हूँ और राइट करता हूँ और सबमिट पे क्लिक करता हूँ। टिफिन और एम पिन दोनों अलग अलग होना चाहिए। मैंने ओके कर दिया और यहाँ पे हमें लॉगिन पिन यहाँ पे एम पिन डालना होगा। तो आइए मैं अपना एम पिन यहाँ से डालता हूँ। तो मैंने यहाँ से अपना एम पिन भर दिया और यहाँ से ऑटोमेटिक देख सकते हैं लॉगिन हो गए हैं और हमारे सामने नया वाला पेज अभी ओपन हो जाएगा, जैसा कि अभी आप देख पाएंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पे हो गया। नेक्स्ट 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 के बटन पे मैं क्लिक करूँगा, गॉट it पे। हमें क्या करना, हमने आपको बताया था पासबुक कैसे देखें, ठीक है ना। तो हमें तो पासबुक अपना देखना है, तो आइए मैं आपको बताता हूँ पासबुक हम कैसे देखेंगे। हम सबसे पहले अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, अकाउंट का ऑप्शन है और आप देख पा रहे हैं अकाउंट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके खाते का बैलेंस, टोटल डिटेल्स दिखाता है, ठीक है। और यहाँ पे आपका बहुत सारे अकाउंट के डिटेल्स दिखाता है, account details, mini statement, statement, बहुत सारे ऑप्शन है। यहाँ पे एक ऑप्शन दिखता है एम पासबुक का है, यदि हम इस पर क्लिक करें एम पासबुक पे, ठीक है, तो देखिए हमारा पासबुक यहाँ पे लोडिंग हो रहा है, ठीक है। और आपको मैं लाइव दिखाने का प्रयास करूँगा क्योंकि यहाँ पे पूरा कुछ अच्छे से डिटेल्स आपको बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे आपको प्लीज़ सेलेक्ट पे सेलेक्ट करना है कब से आपका अपना खाता संख्या, और उसके बाद आपको क्या करना है, व्यू पे क्लिक करना है। और जैसे व्यू पे आप क्लिक करेंगे ना, आपका पूरा पासबुक जैसे आप बैंक में देखते हैं ना, वैसे घर पे देख सकते हैं, जैसा आप देख पा रहे हैं दोस्तों, ठीक है ना।
तो उम्मीद करेंगे दोस्तों आप लोग यहाँ पे अपना पासबुक indian bank का घर बैठे देख लिए होंगे। यदि आप अपना पासबुक देख लिए हैं तो कृपया करके इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब और दोस्तों के साथ भी वीडियो को साझा जरूर करिएगा। तो मिलते हैं किसी नई वीडियो में नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों।